जै हिंद दोस्तों आज हिंदी टू इंग्लिज ट्रांस्लेशन के सेरीज में आज जो मैं ट्रांस्लेशन दे रहा हूं इसमें मुख रूप से उस तरह के प्रिपोजिशन को मैंने इसमें इंक्लूड किया है जो कॉंप्लेक्स नेचर के हैं जैसे कब हम थ्रू का यूज करेंगे टाइम के लिए और कब लोकेशन के लिए कब थ्रू आउट ऐज प्रिपोजिशन टाइम और लोकेशन के लिए यूज होगा कब हम opposite को preposition के रूप में यूज़ करेंगे कब adjective के रूप में यूज़ करेंगे कब noun के रूप में यूज़ करेंगे near कब adjective बनेगा कब ये adverb बनेगा कब preposition लगाना है कब नहीं लगाना है not with a standing जो preposition है ये कब adverb बन जाता है और कब ये preposition के रूप में यूज़ करेंगे इसका meaning क्या होगा behind के साथ हम off लगाते हैं नहीं लगाते हैं कब हम after और before का यूज़ करते हैं एक preposition के रूप में और कब adverb के रूप में कब हम because और because of का यूज़ करते हैं कब in case और in case of का यूज़ करते हैं कब as और कब like का यूज़ करते हैं तो इन सारे preposition को आज की इस वीडियो में हिंदी वाक्यों में यूज़ करके अच्छे से explain करके आपको मैं समझाता हूँ तो चलिए आज का class शुरू करते हैं हिंदी वाक्य के साथ दोस्तों class को आगे बढ़ा है उसके पहले बता दूँ कि स्याम सरमाज classes एक नया course भी introduce किया है स्याम सरमाज classes के app पे जो play store पे जाके आप उसको download करें special English badge जो है खास करके written English को मजबूत करने के हिसाब से और उन बच्चों के लिए जो CAPF के हैं UPSC main के लिए हैं या UPPCSJ के लिए हैं या RS, राजस्तान PSC के लिए हैं इन सारे बच्चों के लिए या वो बच्चे जो चाहते हैं कि UPSC का exam Hindi medium से ना देखे English medium से देखे उन सब के लिए Special English badge है आप जाके डेमो बीडियो जरूर देखें बाकी SAC, Bank, P.O, Railway, CAPF ये सब के लिए कूर्स आपको पहले से ही Complete English course recorded class मिल रहा है आप ये सारी जानगारी 9599614791 पे कॉल करके प्राप कर सकते हैं तुछे लिए दोस्तों पहला जो वाक के आपके सामने है कि एक या त्री बस इस सुरंग से गुजर रही है तो किसी भी माध्यम से अगर movement हो रहा है किसी भी चीज़ का एक तरफ से दूसरे तरफ वहाँ पे जो preposition लगाते हैं वो होता है through through एक preposition है और through माध्यम बदाता है through out अगर बोल देते हैं तो सुरू से लेके अन तक पूरा हो जाता है कि हर पार्ट में कोई चीज़ है तो through को हम यूज कर रहे हैं इसको हम कह सकते हैं कि it expresses a movement of anything from one end to the another end or ahead क्यानि कोई भी चीज़ जब move कर रहा है किसी माध्यम में एक end से किसी भी चीज़ के एक छोड़ से दूसरे छोड़ तक या उससे आगे तक उस माध्यम के लिए उस माध्यम से गुजरने के लिए ऐसा संबन दिखाने के लिए जो प्रिपोजिशन ही जोगा वो थू होता है जैसे अगर मैं कह रहा हूँ इस वाक के में लिखा है कि एक यात्री बस इस सुरंग से गुजर रही है तो सुरंग हमारा माध्यम है और उससे ट्रेन मूव कर रही है एक तरफ से दूसरी तरफ तो यहाँ पर लिखेंगे टूरिस्ट टूरिस्ट जो है हमारा नाउन है कॉमन नाउन लेकिन दो नाउन एक साथा जाता है तो यह अड्जेक्टिव बन जाएगा अ टूरिस्ट बस इस गोईन प्रजेंट कंटिनिवर्स में बनाएंगे तूरू यानि पानी का जो मुवमेंट हो रहा है वो पाइप के माध्यम से हो रहा है पाइप के अंदर से हो रहा है तो हम कह सकते हैं कि वाटर इस फ्लोईंग थ्रू दिस पाइप अगर मैं कह रहा हूँ यहाँ पर इस वाइर के through electricity flow हो रहा है electricity is flowing through this water electricity is flowing through this electric wire या अगर मैं कह रहा हूँ कि मैं जंगल से गुजर रहा हूँ तो जंगल जो है एक बड़ा एरिया है उसके मद्द से हम गुजर रहे हैं तो I am going through this forest I am running through this forest I am walking through this forest इसका मतलब है कि उसके मद्द से गुजर रहे हैं कमद रहे हैं तो ये इसका हो गया अगला वाक्य देखे दूसरा वाक्य है दोस्तों यहाँ पर वह खेल के मैदान के भीतर ही दोड़ता है तो कोई चीज के अंदर में अगर आप कोई कारे कर रहे हैं कोई भी लोकेशन के भीतर में तो इसके लिए भी आप फ्रू का यूज कर सकते हैं वीदीन के सेंस में ठीक है किसी माध्यम के अंदर में किसी लोकेशन के अंदर में अगर आप वाक कर रहे हैं रन कर रहे हैं मुवमेंट दिखाता है यहाँ पर भी तो जब भी हम यूज करेंगे movement के लिए होगा जैसे अगर मैं कह रहा हूँ कि he is running through this playground he is running through this playground इसका मतलब ये हो गया इसका मतलब ये हो गया कि he is running within the playground तो through का मतलब इस sense में भी उज़ करते हैं कि कोई चीज या कोई व्यक्ती movement कर रहा है किसी भी एक इन campus क्याने कि कोई भी एक boundary के भीतर अगर कोई movement दिखाना है तो through का यहां पे उज़ हो गया दोस्तों कि कभी भी अगर आपको ये दिखाना है कि कोई एक field एक campus एक boundary के अंदर में कोई कतिसिंता दिखाना है तो वहां पे भी आप through या within का यूज कर सकते हैं इस वाक के में लिखा है कि इस park में सुरू से लेकर अन तक फूलों के पौधे लगे हुए यहां भी location बताना है कोई चीज अगर availability है किसी चीज की पूरे च्छित्र में कोई location के हर एक part में तो वहां पे आप through out का प्रियोग कर सकते हैं एक साथ preposition के रूप में यहां पे हम जो preposition यूज करने जा रहे हैं वो है throughout एक साथ लिखेगे throughout का मतलब होता है every part of any location कोई location के हर area में हर हिस्से में तो इस park में सुरू से लेकर अंतक फूलो के पौधे लगे हुए हैं क्या लगे हुए हैं फूलो के पौधे लिखेंगे there are flower plants यहां से फिर से मैं बता दूँ कि flower और plants दोनों individually noun हैं लेकिन flower यहां adjective हो जाएगा there are flower plants कहां पे है throughout this park अब यहां पे throughout in this park मत कर दीजेगा क्योंकि throughout यहां पे खुधी जो है preposition है तो ही है जैसे अगर आप कहते हैं कि there are less green trees throughout this valley यानि कि पूरा valley जो है अच्छा दी थे भरे भरे पेडू से तो throughout का मतला होता है पूरा जैसे I clean the room I throughout clean the room या I clean the room throughout यानि कि सुरू से लेके अंतर तो यह adverb के रूप में भी आएगा अगर इसके आगे noun का प्रयोग नहीं हुआ है और अगर throughout के आगे noun लिखा हुआ है noun phrase लिखा है तब यह preposition बनेगा adverb के रूप में भी इनका यूज करेंगे adverb के रूप में जब इनका यूज करेंगे तो यह without noun हैगा मतलब कि यह आगे noun को follow नहीं करेगा और चुकि preposition पढ़ रहे हैं तो यह time location दोनों के लिए होता है तो अगला वाकि ज़रा देखिए यहाँ पे हम इनका time के परिपेक्ष में देखते है through और throughout values जैसे अगर कोई चीज कोई program है कोई scheme है या कोई भी ऐसी चीजे जिसको time के परिपेक्ष में दिखा रहे हैं कि यह शुरू से लेके यहाँ तक चलेगा तो वहाँ पे भी through का use आप location के साथ time के लिए करेंगे जैसे यहाँ है यह परदर्षनी दिसंबर के अन तक चलेगी यानि शुरुवात पहले कभी हुआ है लेकिन यह अन तक चलेगी तो यह गतिसिलता दिखाना है यहाँ भी तो हम यहाँ पे लिखेंगे this exhibition और यह scheduled है तो present and infinite में future की बात कर सकते है तो through का मतलब हो गया कि यह गतिसिलता दिखा रहा है time के परिपेक्च में कि कोई चीज कब से कब तक चलेगी उसके लिए आप यूज़ करते हैं time के लिए भी और location के लिए भी आपने यूज़ करके देखा अगला है कि वह शुरू से लेकर अन तक मेरे साथ काम किया था फुरे साथ तो यहाँ भी time के लिए बताना है तो यहाँ पे जो preposition हुआ कि शुरू से लेकर अन तक time लिखाना है तो throughout आप यूज़ करेंगे ठीक है जैसे अगर मैं कहूं कि वह शुरू से लेकर अन तक मेरे साथ पुरे साल मेरे साथ काम किया तो he work with me throughout throughout location के लिए भी यूज़ कर रहे है यहाँ टाइम के लिए throughout this year throughout this year या throughout the day या throughout the month तो throughout the day का मतलब हुआ की सारा दिन all day long throughout the day का मतलब क्या हो गया throughout the day इस का मतलब हुआ की all day long यानि सारा दिन throughout the year यानि all year long तो इस तरीके से location के अलावा time के लिए भी इनका use करेंगे अगला जो वाक के है दूस्तों वो है कड़ी मेहनत के बाबजूद वो अपने परतितवन्दी को हरा नहीं सका तो यहाँ पे adverse चीजों को दिखा रहा है कि अपने परतितवन्दी को लेकिन ऐसा हुआ नहीं तो विपरित परिणाम को दिखाने के लिए जो preposition आप उच करते हैं वो not with standing का प्रियोग करेंगे एक साथ लिखना है not with standing preposition के रूप में इसका जो meaning होगा वो despite हो जाएगा despite या despite के जगा आप चाहें तो in spite of अभी प्रियोग करेंगे in spite रहेगा तो अख लगाना है तो यहाँ पर लिखेंगे not with standing hard work he could not defeat his opponent वो अपने विरुधी को हरा नहीं सका तो not with a standing जो होता है इसका मतलब despite होता है preposition के रूप में तो आप चाहें तो यहाँ पर despite भी लिख सकते थे और despite के साथ off लगाना गलत हो जाएगा क्योंकि यह खुद preposition है यह अगर हम चाहें तो यहाँ पर in a spite of भी लिख सकते थे तो यह तीनों एक ही meaning देगा और इनको आपस में एक दुसरी के बदले में बदल सकते हैं notwithstanding conjunction के रूप में या conjunctive adverb के रूप में भी प्रियोग करते हैं जहाँ पर इसका अर्थ हो जाता है however तो अगला वाक्य में इसका however वह भी प्रतिकूल रिजल्ट के लिए प्रियोग किया जाता है उस तरह से देखेंगे और conjunction और adverb में जब उज़ करेंगे तो clauses को जोड़ेगा देखिए दोस्तों यहाँ पर है कि वह एक गरीब परिवार से था तो पढ़ाई पूरी नहीं कर सकता है लेकिन फिर भी उसने अपनी पढ़ाई पूरी गी मतलब प्रतिकूलता यहाँ पर भी है तो वह एक गरीब परिवार से था यानि कि यहाँ पर हम लिखेंगे he belonged to a poor family poor यहाँ पर adjective है he belong to a poor family यहाँ पर में मतलब यह पूरा एक clause हुआ अब यहाँ पर हम notwithstanding को however के sense में यूज़ कर रहे है however he completed his studies completed his studies so however का मतलब हुआ फिर भी इसका मतलब हुआ non the less adverb के रूप में non the less, however या never the less so जैसे however, non the less, never the less का प्रयोग किया है उसी प्रकार यहाँ आप चाहें तो notwithstanding का भी प्रयोग कर सकते हैं इसका मीनिंग क्या हो जाएगा never the less however conjunctive adverb के रूप में तो conjunctive adverb होता है तो पहले semicolon और उसके बाद comma लगाना है जैसे कि इस वाक्य में लगाया अपका है तो notwithstanding तो meaning despite होगा preposition के sense में और however यानि फिर भी होगा conjunction या conjunctive adverb के रूप अगला जो वाक्य है दूस्तों कि हम लोगों की आर्थें एक दूसरे से विप्रीत है तो विप्रीत का अर्थ क्या होता है विप्रीत का अर्थ होता है opposite तो opposite का मतलब जब भी विप्रीत हो तो उस sense में इसको हम adjective मानते है और जब यह adjective है तब इसके साथ है preposition तू लगाते है या कहीं कहीं पर from का प्रिव करते है prefer to करते है तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि our habits कैसा है विप्रीत है तो यह adjective हो गया our habits are opposite एक दूसरे से दो है तो इसके लिए each other का प्रियोग करिए दो से अधिक अगर हम लोग को बताना है तो one another का प्रियोग करें सही है तो यहाँ opposite के साथ हमने preposition to लगाया है तब लगाना है जब यह adjective हो अगर यह preposition खुद हो तब नहीं लगाना है जब opposite preposition होगा तो opposite का मतलब हो जाएगा in front of के सामने तब यह फिर preposition है फिर यहाँ पे preposition to बेगर लगाना गलत हो जाएगा तो यह धियान रखना है तो अगर बोलना है opposite का मतलब जब बिपरीत हो तब समझेगा कि यह adjective है तब preposition लगा सकते हैं opposite का मतलब जब in the other side हो या in front of हो in front of आप समझे के सामने एकदम तो वो वहाँ पे adjective नहीं होता है वो खुद preposition होता है और वो आगे एड़वर फ्रेज बनाता है वहाँ पे आप preposition लगाना आपसे जो लगाते हैं तो वो गलत हो जाएगा यहाँ पे देखिए कि यह adjective के रूप में है कि preposition है मेरा विचार आपके विचार से बिपरीथ है तो बिपरीथ है तो यह adjective हुआ फिर यहाँ to लगा सकते हैं क्या my opinion is opposite to yours यहाँ पे opposite yours लिखना गलत हो जाएगा यहाँ to जो लगाया है preposition सही है क्योंकि यहाँ opposite का मतलब विपरीथ हुआ और यह adjective है तब हम लगा सकते है तब हम लगा सकते हैं अगला जो वाक्य है कि हम लोग एक दूसरे के आमने सामने रहते हैं तो आमने सामने या in front of के sense में opposite का प्रियोग जब करेंगे वो preposition है तो यहाँ पे to नहीं लगाना है we leave opposite each other तो opposite का मतलब यहाँ पे in front of हुआ है यानि हम लोग का जो घर है ना एकदम आमने सामने है तो यहाँ पे अगर हम to लगाते तो यह गलत हो जाता क्यों क्योंकि यह जब भी in front of के sense में आएगा तो यह preposition हो जाएगा तो फिर से अलग preposition एक्स्टर लगाना क्या हो जाएगा superfluous और यह बात समझ में in front of के sense में opposite खुद ही preposition है तो यह यहाँ preposition है तो to लगाना गलत है अगला जो वाक्य है वे लोग एक दुसरे के आमने सामने बैट कर खाना खा रहे हैं मतलब यहाँ आमने सामने है यानि कि opposite का प्रियूट करेंगे preposition की रूप में यहाँ लिखेंगे they are having food while यहाँ preposition की रूप में आया है आगे जीरन लगा रहे है while sitting opposite आपोजिट वी प्रिपोजिशन है each other दो के लिए each other दो से अधिक के लिए one another pronoun है preposition के आगे noun यह प्रोणाउन लगा सकते हैं अगर यहाँ दू लगा देते है आपोजिट के साथ तो यह गलत हो जाता अगला जो वाकिय है दोस्तों कि मेरे घर के नजदीक कोई पार्क नहीं है तो नजदीक जो होता है यह हमारा एड़वर्ब के रूप में भी यूज करते हैं और अजजेक्टिव के रूप में और preposition के रूप में सब कुछ यूज करते हैं तो अगर हम कह रहे हैं near नजदीक यानि कि not far इसका मतलब हुआ not far away तो ये जो है हमारा खुद preposition के रूप में यूज हम करते हैं तो उस cases में इसके साथ हमें preposition नहीं लगाना है तो अगर मैं यहां पर कह रहा हूं कि मेरा घर के नजदीक कोई park नहीं है there is no park या not any park दोनों लिख सकते हैं no park near distance बता रहे हैं तो यहां पर distance अगर location में not far away in distance यहां पर मैं लिख दूँ in distance जब distance बता रहे हैं तो यह हमारा खुद preposition हो जाता है तो इसके साथ अगर हम to लगाते या by लगाते जो अमोमन हम लगा देते हैं वो गलुप जाएगा there is no park near my house यह होना चाहिए क्योंकि यह खुद preposition है जब इसका meaning not far away in distance हो समझे? अगला है आव मेरे नजदीक बैठो तो यहां पर भी distance बता रहे हैं तो यह फिर हमारा preposition हो गया तो हम कहेंगे कि sit near me sit near to me होता distance बताने के लिए तो near यहां preposition है कैसे पता चला? यह बता रहा है not far away in distance तो distance जब हम बता रहे हैं कि एकदम नजदीक के लिए तो यह preposition हो जाता है तो फिर यहां to लगाना गलत हो जाएगा देखिए दूस्तों एक तो हमने देखा कि near को distance के sense में देखा है तो distance location का अगर दिखा रहा है तब तो यह preposition है लेकिन near अगर time के prefix में दिखा रहा है तो यह adjective होता है और जब adjective होता है तो फिर इसके साथ आप तू लगाते है जैसे लिखा हुआ है मेरे पिताजी सेवा निवरिती के नजदीक है तो यह time का है location का नहीं है यहां लिखेंगे my father is near क्या बताना है distance या time तो यहां टू लगाएंगे यह adjective हो गया है near to the retirement near to the retirement my father is near near to the retirement तो near जब भी time के परिपेक्ष में आ रहा है तो यह adjective है और इनके साथ तू लगाना है तो यहां पर तू ना लगाना गलत हो जाता है यहां फिर से देखिए मैं जनवरी माह के प्रारंब के आसपास यहां भी near का प्रियोग होगा लेकिन यह preposition है यह adjective है यह देखना है तो यहां समय का है कि distance का है यह देखिए of January यहां पर near to लगाया है टाइम के परिपेक्ष में बात हो रहा है तो यहां पर टाइम के परिपेक्ष में जब हम बात कर रहे हैं तो यह हमारा adjective है और इसके साथ हम preposition लगाएंगे जैसे opposite के साथ लगा रहे तो तो यह हैं अब एक बात और याद रखना है near adjective होता है जब आगे unit of time दिया हो तब हम इसके साथ रूगा प्रियूग करते हैं लेकिन near adjective near के साथ अगर कोई near location दिया हुआ हो तो हम adjective के रूप में तो यूज नहीं होगा preposition के रूप में होगा preposition बन जाएगा फिर preposition लगाने की ज़रूद नहीं है लेकिन यह फिर preposition है लेकिन nearby अगर एक साथ लिखते हैं और आगे कोई noun लिखा हुआ हो कोई location का नाम हो तो nearby यहाँ पे सही हो जाएगा जैसे nearby hospital nearby temple nearby market adjective के रूप में हम यूज कर सकते हैं nearby दोनों को एक साथ लिखे जैसे अगला वाकि देखिए देखिए इस वाकिय में लिखा हुआ है हम लोग सुबह में नजदीक के मंदिर में गय थे नजदीक के मंदिर में तो नियर का प्रियूग होगा तो अगर मैं यहाँ पे लिखाँ की हम लोग सुबह में गय थे we went to the near temple we went to the near temple in the morning तो नियर एडजेक्टिव के रूप में जब भी उच कर रहे हैं और आगे लोकेशन वाला कोई नाउन लिखा हुआ है कोई temple, hospital, school यह सब तो वहाँ पे near का प्रियूग सिर्फ लिखना गलप हो जाएगा यहाँ पे near और by दोनों एक साथ लिएंगे नियर बाई temple, नियर बाई hospital, नियर बाई college, नियर बाई library, नियर बाई lab तो यहाँ पे near को लिखना सिर्फ अकिला गलत था जैसे अगर मैं कह रहा हूँ, अगर time का unit दिया हुआ हूँ, तो वहाँ पे आप लिख सकते हैं एडजेक्टिव के रूप में नियर को, जैसे अगर मैं कह रहा हूँ कि हम लोग निकट भविस में तुम्हारे पास आएंगे we will come to you in the near future तो यह time के location के हिसाब से इसको हम adjective के रूप तरह बनाया हैं और यहाँ unit of time है तो यह adjective है, अगर हम इसको time के location दिया बताएं तो टू लगाना की ज़रूत नहीं है near future, तो गलत है, nearby temple बोलेंगे, nearby hospital लेकिन near future लिखना time के लिए सही है अगला है, मैंने उसके बुरे बेवहार के कारण फटकार लगाया, कारण क्या था? बुरा बेवहार तो कारण के लिए because का भी प्रियोग करते हैं और because of का भी प्रियोग करते हैं तो दोनों में फर्क है है, कि off लगाया है last word, अगला जो मैं class दूँगा यह prepositional phrase preposition से दूँगा, जो complex preposition बोलते हैं तो इसको हम preposition मानेंगे और इसको conjunction, subordinating conjunction तो यहाँ पर देखना है कि आगे अगर clause है, यानि कि subject predicate दोनों है तभ ही हम because दिखेंगे, preposition के रुप में इनका इस्तेमाल करेंगे तो मैंने उसे data था, I escorted him, क्या लगाएंगे his mischief, mischief हमारा abstract noun है, बुरा बेभार कहते हैं तो यहाँ पर यह जो है हमारा noun ही है, बुरा clause तो नहीं है, भर्व नहीं है कुछ तो यहाँ पर because और because of में से selection करना हो तो because of लगाएंगे, preposition, because लिखेंगे तो वो spotting error में आ जाएगा लेकिन अगला वाग के जो है, कि मैंने उसे फटकार लगाया था क्योंकि उसका बेभार पुरा था, तो यहाँ पर दो clause है दो clause है, मतलब दो भर्व है, दो predicate है, तो मैंने उसे फटकार लगाया था I escorted him because his behavior was unjust, his behavior was unjust, तो यहाँ पर because लगाया है, सही है अगर हम यहाँ पर because of लिखते हैं तो गलत हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर एक भर यह हुआ, मैंन भर एक भर यह है तो दो clause है, तो हमें subordinating conjunction because लिखना है मैंने अपना काम पूरा किया, जैसा आपने समझाया था I completed my work, यहाँ पर मैं फर्क बता रहा हूं कि as or like तो like जो है, यह हमारा preposition है, as हमारा conjunction है तो यहाँ पर क्या लगा, I completed my work, you guided me तो यहाँ पर एक भर भी हो गया, एक भर भी हो गया तो दो clause हो गया, तो यहाँ हमें conjunction लगाना है, यहाँ as लगाएंगे तो यहाँ पर नाउन दिया है, आगे कोई भर नहीं है, यहाँ preposition चाहिए, like you यहाँ as लगाएंगे तो गलत है, तो like और as का meaning एक होता है, Hindi में lexical meaning लेकिन इसके grammatical value अलग अलग है, grammatical parts of his speech different है तो वैसा ही बेभार करे गए, अगला जो मैं confusion जो होता है in case और in case of में, इसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ कि in case of जो होता है, यह हमारा preposition है, और यह हमारा conjunction है, तो उस तरह से use करिए कि noun से संबन दिखाना है कि दो clauses को जोडना है, यह बचत किया हुआ धन, these savings, savings मतलब बचत किया हुआ धन, will work, कब काम करेगा? मुसीवत में, काम आएगा, will work, adversity, यह rainy days, तो यहाँ पे in case of का अप्योग करेंगे, कि यह नाउन से संबन दिखाना है, ठीक है, यह सारे बचत किया हुए पैसा काम आएगा मुसीवत में, अगला जो है, उसमें आप क्या यूज करेंगे, आप इस बचत किया धन का अप्योग करेंगे, यू विल यूज देज सेविंग्स, आगे क्लाउज है, in case लगाएंगे, in case, you be in adversity, अगर आप मुसीवत में होते हैं, तब, तो में भरवे के हो गया, एक में भरवे हो गया, तो हमें चाहिए था कंजंक्शन, तो in case का मतलब यदी हो गया, अगला जो वाक्या है दोस्तों, कि मेरे घर के पीछे, एक सुन्दर फलों का बागीचा है, तो बिहाइंड का मतलब के पीछे होता है, इसके साथ ओफ लगा के हमेंसा हम गलत कर देते हैं, गलती हो जाती है, तो यहाँ पे इसको लिखना है, there is a beautiful or chart, और चार्ट का मतलब होता है फलों का बागीचा, बिहाइंड आई हाउस, बिहाइंड ओफ लिखेंगे, तो यह गलत हो जाएगा, ओफ लिखना सुपरफ्लू असे इसके साथ, अगर कोई ब्यक्ति के सामने अगर हम कुछ कह रहे हैं, तो वहाँ पे बिफोर का यूज होता है, ब्यक्ति हो बस्तु हो, ये सब के लिए होता है, लेकिन ये होता है सिर्फ परसन के लिए, और इन फ्रोंट Оफ ka यूज हम करते हैं, नॉन लिविंग ठिंग के लिए, आपोजित का सब के लिए, ये सिर्फ परसन के लिए, preposition के रूप में तो अगर मैं कह रहा हूँ कि मैं आपके सामने अपनी मन की बात नहीं कर सकता तो यहां लिखेंगे I can't speak my mind speak my mind का मतलब मन की बात करना ही होता है before you तो you person है before लगा इसका मतलब यह सामने हुआ और अगर हम यहां in front of लिखेंगे तो वो हो जाएगा बस्तू के लिए in front of the gate in front of the house in front of the temple यानि opposite के sense तो ही है और after का मतलब जब हम यूज करेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा के पीछे behind के sense में और before जब time के परिपेक्ष में हम बात कर रहे हैं clauses को जोडने के लिए तो इसी को हम conjunctive adverb बोलेंगे जैसे before monday बोलते हैं by monday बोलते हैं तो before वहाँ पे preposition ही है लेकिन before you came एक clause के पहले बोल रहे हैं तब ये फिर हमारा conjunction है adverb जैसे अगला है वह लोग पैसे के पीछे भाग रहे हैं तो यहाँ पे जो preposition होगा कि they are running after money the police are running after faith तो यहाँ पे क्या हो जाएगा after का मतलब follow करना पीछे करना तो उस तरह के सम्मध बताने के लिए preposition after का प्रेट करेंगा लेकिन यही फिर से after के आगे कोई clause अगर आजाए तो फिर ये adverb आज आज आपको मैंने कुछ prepositions के बारे में बताया है जो complicated nature के थी अगले वीडियो में मैं आपको जो phrase preposition होता है जो pair में हम बढ़ते हैं उनके बारे में मैं जानकारी दूँगा अपना ख्याल लखेंगे हसते रहेंगे, मुस्कुराते रहेंगे ये हिंद, ये फारे